Hello class 11th, welcome to our channel zenithguru। मैं हूं आपका मेंटोर Ashutosh Mishra और आपके लिए मैंने स्टार्ट कर रखा है बहुत ही important यूनिट जिसका नाम है cytology और चैप्टर का क्या नाम है? Cell the basic unit of life. ठीक है, तो अब तक हम लोग क्या क्या देख चुके हैं, हमने सेल ऑर्गेनल स्टार्ट कर दिया है, हमने सेल मेम्ब्रेन को देख लिया, उसके बाद, अ, सेल वॉल देखा, फिर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, फिर गोल्गी एपरेटस या गोल्गी बॉडीज, उसके बाद हमने देखा लाइसोसोम, वैक्यूल्स। ठीक है, इसके बाद आज हम जो देखने वाले हैं वो बहुत ही important सेल ऑर्गेनल है जिसको हम पावर हाउस ऑफ सेल भी बोलते हैं, आप तो जान गए होंगे, उसका नाम है माइटोकॉन्ड्रिया। तो चलिए देर नहीं करते हैं, शुरू करते हैं माइटोकॉन्ड्रिया को। चलिए देखिए, टॉपिक का नाम है माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, कुछ बेसिक बात बताऊंगा इसके लिए मैं। सबसे पहले माइटोकॉन्ड्रिया जो है, टर्म माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं, टर्म माइटोकॉन्ड्रिया वो एक साइंटिस्ट ने प्रपोज किया था, उनका नाम था बेंडा। उनका नाम क्या था? बेंडा। तो मैं लिख देता हूं, term mitochondria, term mitochondria proposed by, proposed by scientist, scientist, scientist Benda, Benda, ठीक है, प्रपोज्ड बाय साइंटिस्ट बेंडा, ठीक है। अच्छा, डिस्कवरी का क्रेडिट देखिए, बहुत लोगों को बहुत बार माइटोकॉन्ड्रिया मिले लेकिन उन्होंने अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाए, इसीलिए, आ, जो डिस्कवरी का क्रेडिट है वो किसी और को मिला। ठीक है, तो क्वेश्चन ये आता है, अगर डिस्कवरी का पूछा जाए कि माइटोकॉन्ड्रिया की, आ, डिस्कवरी का क्रेडिट किसको मिलता है, तो याद रखिएगा अल्टमान और फ्लेमिंग। अल्टमान और फ्लेमिंग, अल्टमान और फ्लेमिंग जो साइंटिस्ट थे उन्होंने ही माइटोकॉन्ड्रिया को खोजा था। ठीक है, ये क्लियर है। देखिए बायो में क्या होता है, यहाँ पे खोजता कोई और है, देखता कोई और है, नाम कोई और देता है और क्रेडिट किसी और को मिलता है। ठीक है, तो इसलिए याद रखिएगा, आपको याद रखना है कि माइटोकॉन्ड्रिया को किसने खोजा था, अल्टमान और फ्लेमिंग ने। ठीक है, credit of discovery, credit of discovery of mitochondria, mitochondria किसको मिलता है? किसको मिलता है? Fleming, Fleming and Altmann, Fleming and Altmann, Fleming and Altmann, ये दो साइंटिस्ट थे, इनको माइटोकॉन्ड्रिया की डिस्कवरी का क्रेडिट मिलता है। बोलिए क्लियर है ये? आसान है। सबसे पहला पॉइंट क्या बताया? टर्म माइटोकॉन्ड्रिया किसने दिया था? बेंडा नाम के साइंटिस्ट ने। डिस्कवरी का क्रेडिट जाता है फ्लेमिंग और अल्टमान को। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया जो है उसके पास डबल मेम्ब्रेन होगी। क्यों डबल मेम्ब्रेन होगी? इसका रीजन मैंने बताया था। याद रखिएगा, सेल ऑर्गेनल में जहां जहां पे डीएनए होगा वहां वहां डबल मेम्ब्रेन होगी, ये फिक्स है। जहां जहां डीएनए वहां वहां डबल मेम्ब्रेन। तो मैं लिख दूं, it has double membrane, it has double membrane, या it is double membrane cell organelle, ये भी लिख सकते हैं, ये अच्छा लगेगा देखने सुन लिखने में। It is double membrane bound, it is double membrane bound, double membrane bound cell organelle. ठीक है, डीएनए होगा इसका, it has DNA, it has DNA. ठीक है, डीएनए होगा तो राइबोसोम भी होगा, it has ribosome. Ribosome का वेट याद रखिएगा, वो होगा सेवेंटी एस, सेवेंटी एस। ठीक है, number of mitochondria, number of mitochondria in a cell, in a cell is variable, is variable. कहने का मतलब क्या है कि सेल के अंदर कितने माइटोकॉन्ड्रिया होंगे ये सेल टू सेल वेरी करता है। वो सेल कैसा फंक्शन करती है उस पर डिपेंड करता है। मान लीजिए कोई सेल ज्यादा एक्टिव है, उसके पास ज्यादा माइटोकॉन्ड्रिया होगा क्योंकि उसको ज्यादा सेल एनर्जी प्रोड्यूस करना है, है ना। माइटोकॉन्ड्रिया का काम क्या है? एनर्जी प्रोड्यूस करना। ठीक है, ये क्लियर हो गया। पहला पॉइंट क्या है? It has, it is a double membrane cell, membrane bound cell organelle, यानी इसके पास क्या है? डबल मेम्ब्रेन है। डबल मेम्ब्रेन कहां पे होती है? जहां पे डीएनए होता है, और जहां डीएनए होगा वहां पे राइबोसोम जरूर होगा। तो it is double membrane bound cell organelle, it has DNA, ribosome, weight याद रखिएगा seventy S, number of mitochondria in a cell is variable, वो वेरी करेगा। जो सेल ज्यादा एक्टिव होगी उसके पास ज्यादा माइटोकॉन्ड्रिया होगा। बोले क्लियर हुआ ये? ठीक है, एक important पॉइंट है।
Also known as power house of power house of cell, also known as power house of cell. ठीक है, ये पॉइंट क्लियर हो गया। पहला point, it is double membrane bound cell organelle. Double membrane कहां पे होगी? जहां पे डीएनए होगा, जहां पे डीएनए होगा वहां पे राइबोसोम भी होगा। ठीक है, number of mitochondria in a cell is variable. एक सेल में नंबर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया वेरिएबल कर सकते हैं एक सेल दूसरे सेल में। ठीक है, मान लीजिए जिस जो सेल ज्यादा एक्टिव है उसके पास ज्यादा माइटोकॉन्ड्रिया होंगे और जो सेल कम एक्टिव है उसमें कम माइटोकॉन्ड्रिया होंगे। ठीक है, चलिए क्या कहते बता दिया मैंने इस वीडियो में। पहला टर्म माइटोकॉन्ड्रिया दिया था बेंडा नाम के साइंटिस्ट ने। Credit of discovery of mitochondria goes to Flemming and Altmann. ठीक है, तो इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि एनसीईआरटी क्या लिख रहा है माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।